दिग्रस शहर के विश्राम गृह में गुरुवार की दोपहर संजय कोंडबा शेंडगे ने पत्र परिषद लेकर 28 मई 2023 को तूप टाकली में हुए सड़क दुर्घटना में एक युवक की मौत को लेकर उपजे सवालों का खंडन किया। उन्होंने बताया कि इस सड़क दुर्घटना में दुर्भाग्य से जान गंवाने वाले मृतक परेश देवीदास भोरे की मौत के लिए सप्रे परिवार द्वारा शेंडगे परिवार और उनके तुपटाकली के रिश्तेदारों को दोषी बताया जा रहा है। हालाँकि घटना वाले दिन तेज गति से बाइक चला रहे परेश भोरे ने बाइक सवार शेंडगे परिवार को पीछे से आकर टक्कर मारी थी, जिसमें संजय शेंडगे और उनकी पत्नी को भी चोटें आई थी, जबकि खुद परेश भोरे भी बुरी तरह जख्मी हुआ था, जिसके बाद तूप टाकली के लोगों की मदद से परेश भोरे और शेंडगे दंपति को उपचार के लिए दिग्रस लाया गया था। इस मामले में संजय शेंडगे और उनके रिश्तेदारों के खिलाफ मृतक परेश भोरे के माता-पिता ने पुलिस थाने में मामला दर्ज कराने की मांग की, जबकि इस दुर्घटना में हमारा कोई हाथ नहीं है, ऐसा उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि तथ्यों के मद्देनजर इस मामले की जांच पुलिस कर रही है और वे पुलिस जांच से संतुष्ट हैं। इस आशय का खंडन पत्र परिषद में संजय शेंडगे ने किया।
मी संजय शेंडगे, राहणार सवना, तालुका महागाव. दिनांक अठ्ठावीस पाच दोन हजार तेवीस रोजी रविवारला तुपटाकळी गावाजवळ जो अपघात झाला हा पाठीमागून धडक दिल्याने मोटरसायकलने झालेला आहे. याच्यामध्ये जी सदर कुटुंबाने आरोप केले केलेला आहे हा पूर्ण बिनबुडाचा आरोप आहे. याच्यामध्ये काही तथ्य नाही आणि पोलीस प्रशासन जे चौकशी करत आहे याच्यामध्ये मी पूर्ण समाधानी आहे. जे तपासामध्ये निष्पन्न होईल.
बीते शनिवार को सप्रे परिवार ने परेश भोरे की मौत के लिए शेंडगे पर आरोप करते हुए परेश भोरे की मौत सड़क हादसे में नहीं बल्कि मारपीट से होने का दावा किया था। बहरहाल इस पूरे मामले की जांच दिग्रस पुलिस कर रही है। इस बीच दोनों पक्षों ने पत्र परिषद लेकर अपना पक्ष रखा है। हालांकि आरोप प्रत्यारोप में उलझ चुके इस पूरे मामले का सच पुलिस या जांच के बाद ही सामने आएगा। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।